Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iOS 17 के नए अपडेट में हम whatsapp की एप्लीकेशन में किसी भी पर्सन को HD photos और HD videos को कैसे सेंड कर सकते हैं, वो भी बिना डॉक्यूमेंट क्रिएट किए। वरना पहले वाले अपडेट्स में हमें पहले डॉक्यूमेंट्स में फ़ोटोज़ को ओपन करके उसको सेव करना पड़ता था और फिर उसको सेंड करना पड़ता था एज ए हाई क्वालिटी। अगर आपको फ़ोटोज़ वीडियोज़ को सेंड करना है तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाता है। पहले आपको यहाँ पर अपनी फ़ाइल्स में सेव करना पड़ता है और फिर आपकी ये जो फ़ोटो है वो डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट होती है। बट आप यहाँ पर स्टिल इस नए अपडेट में यहाँ पर किसी भी कॉन्टैक्ट को सेंड कर सकते हो एच डी आर फ़ोटोज़ और वीडियोस, वो भी बिल्कुल हाई क्वालिटी में। कोई भी आपके क्वालिटी लूज़ नहीं होगी। बस आपको इस प्रोसेस को फॉलो करना है और आप इजीली सेंड कर सकते हो किसी भी पर्सन को हाई क्वालिटी में फ़ोटोज़ वीडियोस को। सो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज आज के इस वीडियो को। सबसे पहले गाइज आपको ऐप स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करनी है whatsapp की एप्लीकेशन। अगर आपकी whatsapp की एप्लीकेशन जो है वो अपडेट नहीं है, सबसे पहले आपको whatsapp को अप टू डेट रखना है। जैसे कि मेरे केस में अपडेट की एप्लीकेशन आई है अपडेट, यहाँ पर मैंने अपडेट के ऊपर टैप किया और ये जो अपडेट हो चुकी है whatsapp की एप्लीकेशन कम्प्लीटली, बस इसने थोड़े से सेकंड्स यहाँ पर लगाने हैं। तो यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। ब्लू कलर का डॉट भी आपको देखने को मिलेगा आपकी whatsapp की एप्लीकेशन के ऊपर, जिसका मतलब है कि आपकी जो whatsapp की एप्लीकेशन है वो अप टू डेट हो चुकी है। उसके बाद आपको अपने किसी भी कॉन्टैक्ट को ओपन करना है जिसको आप सेंड करना चाहते हो हाई क्वालिटी में फ़ोटोज़ और वीडियोस। तो यहाँ पर मैं सिंपली प्लस के बटन पे टैप करूँगा और फ़ोटोज़ के ऊपर आपने टैप करना है और यहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर फ़ोटो को सेंड करने के लिए सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने इस फ़ोटो को सेंड करना है हाई क्वालिटी में, बस आपको यहाँ पर एच डी के ऊपर टैप करना है। दो रेजोल्यूशंस आपको यहाँ पर दिखाएगा। आपको यहाँ पर एच डी क्वालिटी के ऊपर टैप करना है जो कि बिल्कुल हाई क्वालिटी में है और आपके जो पिक्सल्स हैं वो बिल्कुल भी यहाँ पर लूज़ नहीं होंगे। इस नए ऑप्शन को जब आप ऑन करके फ़ोटो को सेंड करोगे कुछ इस तरीके से, आपको यहाँ पर एच डी का लोगो भी देखने को मिल जाएगा आपकी फ़ोटोज़ के ऊपर कुछ इस तरीके का। जब आप यहाँ पर इस फ़ोटो को ओपन करोगे whatsapp में तो यहाँ पर आपको सेम टू सेम क्वालिटी देखने को मिलेगी आपकी whatsapp की एप्लीकेशन में और आपकी फ़ोटोज़ की एप्लीकेशन में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा इन दोनों फ़ोटोज़ में, बिल्कुल सेम टू सेम क्वालिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। इस तरह से आप विदाउट डॉक्यूमेंट क्रिएट किए किसी भी पर्सन को हाई क्वालिटी में फ़ोटोज़ वीडियोज़ को सेंड कर सकते हो। ऐसा ही सेम प्रोसेस आपको वीडियोस में यूज़ करना है। अगर आपने वीडियो को शूट करा है अपने iPhone में से तो आप उस वीडियो को एच डी आर मोड के साथ सेंड कर सकते हो। अगर आपने कोई वीडियो किसी और पर्सन से ली है तो वो पर्सन जो है आपको एच डी आर मोड में अगर आपको वीडियो सेंड करेगा तो ही आपको एच डी मोड जो है वो लिखा हुआ दिखाई देगा आपकी whatsapp की एप्लीकेशन में कुछ इस तरीके से। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.